महीनों बाद अपनी गर्ल गैंग से मिली करीना कपूर और जंप कर करवाए फोटो शूट्स आईए मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में और दिखाऊंगी उनके लए लेटेस्ट फोटोस नमस्कार मैं स्तेक्दास वागत करती हूँ आपका बेग हैटलाइन्स पर कुरोना वाइरस पिछले पांच महीने से भारत में आतंग मचा रहा है आई दिन इस वाइरस की चपेट में लाखो लोग आ रहे हैं हलाकि पिछले दो महीने से देश भर में लॉकडाउन खत्म हो गया है ऐसे में लोग अपनी पूरी साफधानी से घरों से बाहर निकल रहे हैं ऐसे में बॉलिवूड स्टार्स कैस रह रहे हैं और क्या कुछ कर रहे हैं बीते दिनों कई सलेब्स फिल्मों की शूटिंग करते नज़र आये थे तो कुछ अपने घरों से बाहर अपने दोस्तों के संग हैंग आउट करते दिखे अभी आपको बता दे किसी बीच बॉलिवूड की गर्ल गैंग भी महिनों बाद एक साथ नज़र आई हैं करीना कपूर और लंबे समय के बाद अपनी गर्ल गैंग से अम्रिता अरोरा के घर मलायका अरोरा नटाशा पूना वाला और मलिका भथ भी पहुंची थी इस गैंग में करिश्मा कपूर नजर नहीं आई जिसे सभी ने बहुत मिस किया इस खास मौके पर इस गैंग ने जम कर फोटो शूट्स करवाए करीना ने अपनी गर्ल गैंग के साथ शोशल मीडिया पर तस्वीरे शेर की करीना कपूर ने तस्वीर शेर करते हुए लिए जब सबसे बुरा आता है तो सबसे पहले स्क्वाइड आता है करिश्मा कपूर को मिस किया तस्वीर में गर्ल गैंग स्टाइलिश आउट्फिट में कूल पोस देते हुए नजर आ रही थी सारी आक्ट्रिसेस इन फोटोस में करीना का बेबी बम भी नजर आ रहा है प्रेगनेंसी का ग्लोब बेबो के चहरे पर साफ देखने को मिल रहा है करीना और सैफ अपने दूसरे बच्चे के लिए काफी excited है करीना कपूर खान ने पहली pregnancy में काम को जस तरह balance किया था उसका मिसाल अभी कायम है करीना के pregnancy look भी hit रहे थे वर्क फ्रंट की बात करें तो करीना कपूर खान फिल्म लाल सिंग चड़ा में काम कर रही है आमर खान की ये फिल्म जिसमें करीना का एहम रोल है रिपोर्ट्स है कि करीना फिल्म की शूटिंग को सितंबर औक्टोबर में जॉइन करेंगी वहीं सैफ अली खान की पिछली रिलीज ताना जी और जवानी जाने मन थी करीना सैफ ने अपने दूसरे बच्चे की जानकारी देते हुए बयान जारी किया था जिसमें लिखा था हमें या बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हम जल्द ही अपने परिवार में एक नए सदस्य का स्वागत करने वाले हैं आपके प्यार और सपोर्ट के लिए धन्यवाद आप भी बताए कि आप कितने एक्साइटेड हैं करीना कपूर और बेबो पूरी गर्ल गांके इन फोटोस को देख कर और तमाम वालिवुद खबरों के लिए बने हमारे चाल के साथ